जन्नायक करपुरी ठाकुर जी को भारत रत्म भी प्रदान किया गया अब आप जानिये ने उनको भारत रत्म प्रदान करने के लिए तो हम तो सुरू से कह रहे हैं आप अगर देखियेगा तो जब हम लोग की सरकार बनी है 2005 में तो 2006 के बाद 2007 से ले करके आई 2023 तक हर साल पहले कॉंग्रेस की सरकार या और की सरकार बाद में अभी जो सरकार है इन सब लोगों को हम अन्रोद करते रहे लिखते रहे कि भाई जन्नायकर पुरी ठाकुर जी का भारत रत्म प्रदान किया जाए अभी लोग नहीं करते थे लेकिन कल कर दिया है तो मुझे खुसी ह मैं इसके लिए केंदर सरकार को और प्रदान मंत्री जी को भी मैं बधाई देता हूं कि उन्होंने स्विकार कर लिया अब पता चल गया है कि जन्नायकर पुरी ठाकुर जी का काम इतना तेजी से हुआ और हम लोग सुरू से ही उनके काम को आगे बढ़ाने के लिए जितना क काम किये हैं तब सब को लगने लगा है कि अगर उनकी इज़त करेंगे तभी जाकर के उनको भी कुछ मिल सकता है तब जो भी हो अब जो कर दिये जिस कारण से भी कर दिये मुझे तो खुसी है तब बधाई देता हूं और वो रामना ठाकुर जी को भी आज फोन कर दिये रा सिए है हम को तो फोन नहीं किये है लेकिन सब प्रेस के माज़्यम से हम भी उनको बधाई देते हैं कि इत Bjarnay अबिद भी आप से फुरू से करते रहें और जन्ना अकर पूरी ठाकुर जी के सब काम को अजन्याकर पुरी ठाकुर जी अपने किसी परिवार को कुछ करते थे आज कर लोग परिवार का लोग कितना पढ़ता रहता करते रहता है नेता बनता है जब उतने बड़े नेता थे वो अपने किसी लड़के को करने नहीं तो उचले गए तभी हम इनको जो रामनाठ ठाकुर जी को जब उच चले गए तो हम ही लोग रामनाठ ठाकुर जी को आगे बढ़ाए यहां पर मंत्री रहे सब कुछ रहे आजकल राज सभा के सदस्य हैं और वहाँ पर पार्टी के तो जनरल सेक्रेटरी भी हैं पार्टी के नेता भी हैं अहर तरह से उनका इज्जत ह हम लोग तो करते हैं लेकिन आजकल तो बहुत लोग अपने परिवारे को बढ़ाते रहता हैं लेकिन आप समझ लिजिए कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी कभी भी अपने परिवार को नहीं बढ़ाए और एक ही बात जान लिजिए कि जन्नायक करपुरी ठाकुर जी से ही स इसलिए एक सब चीजों को याद रखिए कौन क्या बोलता है बोलते रहे हमको उसे कोई लेना देना नहीं